तो गाइज एक और दिन की शुवात हो चुकी है और एक ब्लॉग वाँ को स्वागत है तो आज हम इस ब्लॉग में देखने वाले हैं कि हांके मेरे घर नेवरूड के पास में थोड़ी जगा है शौ ब्रीज करके जब पुरान है स्टाइल के ब्रीज होते थे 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 नहांके उसको अपने एक्स्प्लोर करने जा रहे हैं और देखते हैं वह कैसा है और क्या के सीनिक व्यू मिलते हैं फिलाल तो यह ऐसा कुछ नेवरूड है यह घर बन रहे हैं पीछे पूरे लकड के और ब्रिक्स दौनों मिक्षर होता है यहां पर जैसे मैं वाले बता चुका आप जो मैं आपको दिखाता हूं कि पीछे स्पोर्स एरिना युनियस्टी वाला यह वो इलाका है बुरा इस तरफ और सुन्दर से घर है और पीछे इसके ग्राउंड पर आगे चल रहे हैं हमादे आगे कुछ लोग भी जा रहे हैं फिलाल ऐसा कुछ रास्ता है यह बढ़ाई सुन्दर सा सीनिक सा भी हुए शांति है काफी मेरे इस तरफ शायद फुटबॉल वाला ग्राउंड है यहां पर अच्छा लग रहा है यहां पर धंड है और मजा भी आ रहा है देखते आंगे क्या देलता है इस वाइस उस रास्ते जपन अंदर आ गए और काफी सीनिक जो फील होती है ना वैसी आ रही है बहुत सुन्दर देखने में पीछे गाड़ी आ रही है फड़ो साइड जाते हैं अ कि आसे गीली है बारिश वारिश होती रहती है जो कि अधस्टर देखो में एक वीड़ों में दिखाऊंगा कि यहां पर है और इंडिया में जो गाड़ी कॉममन चलते हैं सारी गाड़ी इसको कवर गरेंगे हां पर एक बार चलते हैं फिर आगे पीशे व्यू दिख रहे है अधा गया चलो फिर आगे जलते हैं बहुत कुछ देखते हैं तो जैसे मैं आपको बताया था बार बर दिखा रहा था जो स्टूरेंट्स के लिए जो प्लेंग ग्राउंड वगरा हैं तो कैसे दिखते हैं तो यह बोई जगा जो पाड़ी है कि यहां पर पूरे घ्राउंड है इस तरह फो सिंथैटिक ग्राउंड है होकी प्रॉपर होकी ग्राउंड इसले तो मैडल आते हैं बाई स्टूडेंट्स को यह फैसलेटी मिल रहे ना तभी यहां से इतने मैडल दिखते हैं अपने इंडिया में होना चीए हर एक फैसलेटी है दिल्ली वह पर भी यहां के बच्चों के लिए भी ना इस ताइप के देखो कितने अच्छा और एक प्रफेशनल ग्राउंड बना हुआ है तो गाइज यह जगाती है पार्क पहां का मैलों पार्क काफी अच्छे से बना रखता था लोगों ने इसे काफी सीनिय व्यू के साथ यह देख रहे हैं अप सब से बढ़े चीज़ है जुनकर के दिखाते हूं पेड़ खराब हो गया था पेड़ गया था उन्होंने इसको काफी अच्छा लग रहा है तो काफी अच्छे से मैंटेंट ता घर भी ते अंदर लोग अस्ते टा एक लोग भूमने फिर ने आये थे बहुत अच्छा था वह आपस अपना आ गए हैं है कि तरफ में रोड़ी है पीचा पार आते हैं वाप सरकल से अपना आगे चलेंगे आग एक नदी है नदी के उपराना प्रिज है उस प्रिज को दिख जा रहे है कुछ-कुछ वीडियो को आप पाफी पसंद कर रहे हो उसमें दो तो तीन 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 थार व्यूज भी आया है आईनो कंपेटेबली जो पाकी बड़े यूट्यूबर से कंपेर को तो बिलकुल पर अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज सब्सक्राइब करो ना इसे शेयर करो फोड़ा सा और अच्छी रीच आई कि ना फटाव मोटिवेशन आता है लाइक सब्सक्राप करते हो तो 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 बाकी कुछ जादा चाहिए निसमें बस यही है कि अगर फोड़ा स आप जीजिए आके दिखाऊ कुछ स्टूडेंट से लेटिट पी दिखाऊ कोछे इंप वीडियो पी बनाऊं और जैसी आप 500 सब्सक्राइब करोगे अपन जीए वाले स्टूडियो जाएंगे शूट करने तो पूरी वीडियो आएगे जैसे टैटेनिक वाली आई थी पाइज कर आलो इस पाकी काफी अच्छा मेंटेंट हाई वे हैं सडके वाधी चल रही है है थंड है ऑफिस की बहुत है हवा चलती है सब्सक्राइब भढ़ जाती है आपको फेल भी हो रहा है माइक में पहना नहीं है तो थंड फील हो रही होगी हवा अचली है यह कुछ सब्सक्राइब कर सकते हो बोटिंग कर सकते हो कि आगे रिवर है और ऐसी कुछ जगा है यह प्रॉपर वेल मेंटेंड गाडियों के जाने के लिए और पूरा इनोंने गार्टन टाइब बना रखा है कि लोग आपे एक्स एक्स्पोर कर सकें बच्चों के लिए आगे जूल बगए बगराबी है और साइंस हर चीज मेंटेंड आगे अच्छे सारी चीज़े मेंटेंड कर रखी है तो दिखाते हैं खुब्सूर्थी से लाग्या की अब बाकि यह फ्री है तो जोता भी मेंटेंड इस होती है यहां के टैक्स्पेर की परसों से होती है और आप यही साथ में उनके लिए वेल मेंटेंज जूले वगरा और यहां पर कुछ बोर्ड है शौब्रेश कि कहारा नहीं साथ ट्रेलर नहीं से बसेज नहीं है है फैनल्टी काफी सारी है और एक दिन में आप आ रहे हैं गाड़ी से तो बारा गंटे तक यहां को अलाउट है यहां पर आपने पार्किंग कोई फीच नहीं है अगर आप करते हो तो पैनल्टी अगरा हो सकती है तो आप पार्किंग का राका है यह पीछे एस्टेट जा रहता है संसेट बहुत प्यारा लग रहा है तो काफी सही टैम पर आये हैं लगबक तीन बजह रहे हैं और यहां पर चार स्टार्टिंग जल्दी करने पड़ती है अपनी तो पहुंच गए अपन आगे देखते हैं बाकी यह जो ब्रेज है जहांसा भी गाड़े जा रही है यह नया ब्रेज है और यह जो सामने मेरे आपको दिख रहा होगा यह काफी अच्छा लग रहा है पर यह बंद हो चुका गाड़ियों के लिए तो यह पुराना बिर्ज है जिसको अपन देखने आये हैं नीचे से यहां से जगा है जाने की और छोटी सी नदी है यहां पर कि एक्टिविटी करने को रखी जगाएं तो बस बाकी सब तो इतना ही है आगे दिखते हैं और क्या क्या है करने को कि यहां पर हाइकिंग वगरा है करने के लिए और टूर्स है किसारी चीज़े हैं कि यहां पर हाट सीवन रखी है बतके हैं नीचे चलते हैं आगे जो भी अच्छी सीनी की दिखते हैं आपको तो यह जो जगाए यहां का बोट हाउस है पुराना अप्सुत करता मॉडिफाय कर दिया है पानी बहुत उपर आ रख्या कोगी बारिश का मौसम है जारी चलती रहती है भाव आपको दुख रहागा किता पुराना प्रॉपर बिटिस पीछे मेरे देख रहा है लोग रणिंग वगरा कर रहे हैं शांतिया लाका है थोड़ सा और आगे जाएंगे तो गाडियों का शोर शराबा भी बिल्कुल बंद हो जाएगा तो बाकि ऐसे कुछ है बड़ी एक प्यारी सुंदर सी नदी है शा सीनिक सी सुंदर से विवा है छोड़ी सी नदीया वसी है है और यहां सरजाद ब्रिज का अच्छा भी आयो था आच जाए तो बाकि तो यहां पर दिख फिल दोग भूम रहे हैं शांतिय अधार नदी है नर की दरफ और आगे ऐल-चल रहे हैं बाकि कि यहां पर आपको अपार्टम लंडनक सिटी सेंटर लाले लाके को अगर छोड़ दो तो इतना शोर से रवाव अलागत नहीं है थोड़ा वह तो इलाका यहां पर लोग ज्यादा रहते हैं क्राउड रहता है और बाकी तो काफी सिंदिक विऊ हैं के आसपास के तैसे आपने एक तो बस आगे जलते हैं कर दो कि इस फेड़ पर बागे आगे ना तो आपको नजी दोड़ी दूर हो गयी है पानी हां तक कि अधिकावी संदर जगा है बहुत अलगलग टाइप की जिडिया है गिलहरी जरस मैंने आपको बस डालूंगे गिलहरी वीडियो बहुत मोटी होती है अपनी बिल्लियों से मोटी गिलहरी है तो बाकी ऐसे गुमाकी मेरे खाल से जहां समय आयते उसी जगा ले जाएगा नद कुछ तो अच्छा है जोड़े रो देखते हैं वड़ावट वाई शौ गार्डन से जो घूम रहे तना सड़क उस्टम एक पगड़ी उपर आए उपर आती बहुत फिर मोटन जमाने में आ गए यहां पर पार्किंग अगरा है लोग देखते मांसे रुनिंग करते वारे न महां से अपन अंदर आयते और यहां पर ट्रैक क्या पूरा मैं बता रहा था ना कित्ती अच्छी फैसलिटीज हैं यहां पर स्पोर्स वगरा को लेकर ऑल्दो ट्रैक हमारे यहां भी हैं किसी पूरी वीडियो में मैंने मना नहीं कर रहा हूं कि अपने इंडाय में चीज़ लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं कि प्रॉपर ट्रैक है जो अलम्पिक्स वगरा में किसी भी अच्छे इवेंट्स वगरा में होता है नाइस अच्छी जगह है चलो आगे जलके देखते हमार क्या क्या है यहां पर तो गाइस ऐसा था कुछ ओल्ट शॉब्रिज का यह एस्टे दूर जाद दूर भी नहीं है मुश्किल तीन चार क्लमेटर दूर सीटी सेंटर है और उसके पास में अच्छी सुन्दर जगह मज़ा आ गया और चिडियां तहल रही है कि लेरियां है काफी अलग टाइप के पेड़ हो गरा है कि यह देखो जैसे अपने को जीएटियों द अगर रहने में कितना मज़ा आता होगा नहीं तो बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको थोड़े सी बहुत चीज़ा पसंद है पर हां मैं उन लोगों में से हूं जिनको ऐसे शांतिया रही जगाए है तो बस आज की वीडियो में इतना ही था यह ओल्ड शॉब्रिज का गार्टन है बेलफेस सेंटर से आप बस लेकि आते हो तो भी पढ़ जाएगा क्यों इस ग्राउंड है अपर मेलों में जगा है यह मैलों पाक के बास मैं गुगल लोकेशन डाल दूंगा अगर कोई विजिट कर रहा है यहां आना अच्छा लगेगा आप अगर पढ़ भी रहो यहां पर तो थोड़ा रिफ्रेश होने के लिए माइंड को छोटा सा रिलैक्स करने के लिए आप आ सकते हो तो बस आज की वीडियो में इतना ही अगली वीडियो के लिए वेट करते हैं सीवे नेक्स वीडियो